नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sahitrade चैनल के ऊपर। दोस्तों आज की वीडियो में हम इंट्राडे में Stop Loss कैसे लगाना है वो भी Zerodha kite के ऊपर, इसके बारे में डिटेल जानकारी देखने वाले हैं। अब इंट्राडे क्या होता है, नौ बज के पंद्रह मिनट के बाद जो आप ट्रेड लेते हो और जो ट्रेड आप तीन बज के तीस मिनट तक रखते हो, यानी कि मार्केट आवर्स में जो स्टॉक आप बाय करते हो और उसी वक्त सेल कर देते हो या फिर उल्टा करते हो, शॉर्ट करते हो और उसके बाद बाय कर देते हो, तो उसको हम कहते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग। अब Stop Loss लगा के काम करना हर वक्त ज़रूरी होता है। फिलहाल मैंने एक पोजीशन यहाँ पे ले रखी है आई ई एक्स इस स्टॉक के ऊपर। आई ई एक्स के ऊपर मैंने यहाँ पे एक पोजीशन ली है जो कि आप देख रहे हैं, कुछ तीन रुपये का मुझे यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है। ज़्यादा नहीं, तीस क्वांटिटी मैंने बाय की है क्योंकि ज़्यादा वोलेटाइल स्टॉक नहीं है तो क्वांटिटी ज़्यादा लेने का कोई मतलब नहीं था। तो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे पोजीशन ली है, लेकिन अगर ये स्टॉक यहाँ से नीचे आ जाता है तो मुझे लॉस होना चालू हो जाएगा। तो मुझे यहाँ पे एक Stop Loss जो है वो प्लेस करना है। अब इंट्राडे का Stop Loss जो होता है वो किस तरीके से प्लेस करना होता है, तो सबसे पहले तो आप कवर ऑर्डर यूज़ कर सकते हो। ऑलरेडी कवर ऑर्डर के ऊपर एक वीडियो बनाया हुआ है मैंने। कवर ऑर्डर में क्या होता है कि आप Stop Loss लगाते ही, मतलब बाइंग करते वक्त ही Stop Loss लगाते हो, तो आपको दोबारा से फिर से Stop Loss लगाने की ज़रूरत नहीं होती है, तो वो तो आप कवर ऑर्डर में कर सकते हो। लेकिन अगर आपको ऑलरेडी ऑर्डर आपने प्लेस कर चुका है, कर, कर दिया है और उसके बाद आपको Stop Loss लगाना है, तो सिंपली आपको पोजीशन में जाना है, स्टॉक के ऊपर क्लिक करना है और एग्जिट के ऊपर क्लिक करना है, क्योंकि आप Stop Loss यहाँ पे लगाना चाहते हो। तो एग्जिट के ऊपर क्लिक करने पर आपके यहाँ पे क्वांटिटी दिखाई देती है, प्राइस यहाँ पे कुछ नहीं दिखाई दे रही है क्योंकि हमने यहाँ पे टाइप सिलेक्ट नहीं किया है। अब यहाँ पे आप टाइप सिलेक्ट कर सकते हो, या तो आप Stop Loss सिलेक्ट कर सकते हो या तो आप Stop Loss मार्केट सिलेक्ट कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे Stop Loss लिमिट सिलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे मुझे दो प्राइस एंटर करनी होती है, एक होती है ट्रिगर प्राइस, एक होती है जो लिमिट प्राइस होती है वो मुझे एंटर करनी है। अब यहाँ पे ट्रिगर प्राइस, क्योंकि हमने बाय पोजीशन बनाई है तो मार्केट नीचे आएगा तो मुझे यहाँ पे एग्जिट करना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे दो सौ इक्कीस रुपये की ट्रिगर प्राइस लगा दूंगा, दो सौ इक्कीस पॉइंट पचास की, और मैं यहाँ पे लिमिट लगा दूंगा दो सौ इक्कीस रुपये चालीस पैसे की। अब इसका अर्थ क्या होता है कि अगर ट्रिगर प्राइस आ जाती है, मतलब मार्केट में अभी चल रहा है एक सौ चौबीस चालीस, एक सौ चौबीस पचास, मार्केट नीचे आता है और एक सौ इक्कीस पचास पे आता है, तो मेरा ऑर्डर एक्सचेंज के पास चला जाएगा और एक्सचेंज में जाने के बाद जब तक मेरा एक सौ इक्कीस पॉइंट चालीस ऑर्डर नहीं आता तब तक ऑर्डर मेरा पेंडिंग रहेगा और उसके बाद एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो सिंपली आपको यहाँ पे दो मौके मिलते हैं, एक तो ट्रिगर प्राइस पे और एक तो लिमिट प्राइस पे। कभी-कभी ऐसा होता है कि ट्रिगर प्राइस हिट हो जाता है लेकिन आपका नीचे वाला प्राइस नहीं आता और यहाँ से मार्केट घूम जाता है और आपको प्रॉफिट में एग्जिट कर देता है। तो इसकी वजह से Stop Loss लिमिट लगाते हो तो आपको फ़ायदा हो जाएगा, दो प्राइस आप यहाँ पे एंटर करते हो। लेकिन अगर आप मार्केट सिलेक्ट करते हो, Stop Loss मार्केट सिलेक्ट करते हो, तो आपको यहाँ पे जो है प्राइस निगोशिएट करने का मौका नहीं मिलता, सिर्फ आपको ये ट्रिगर प्राइस के भरोसे रहना होगा। लेकिन जब ये ऑर्डर आएगा तब एक्सचेंज को तुरंत चला जाएगा और उस वक्त मार्केट में जो प्राइस अवेलेबल होगा उसके ऊपर आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा ऑर्डर।
यानी कि एक सौ इक्कीस रुपये पचास पैसे पे भी ऑर्डर एग्जीक्यूट हो सकता है अगर मार्केट प्राइस उस वक्त वो रही, या फिर 122 भी हो सकता है, 121 भी हो सकता है। यानी कि मार्केट में उस वक्त जो प्राइस अवेलेबल रहेगी उस प्राइस के ऊपर आपका ये एग्जीक्यूशन हो जाएगा। तो ये दोनों जो ऑर्डर है इसका डिफरेंस है। मैं दोनों ऑर्डर आपको लगा के दिखाता हूँ किस तरीके से करनी है। 221.40 हम यहाँ पे लगा देते हैं और स्वाइप टू सेल यहाँ पे कर देते हैं। तो ऑर्डर हमारा प्लेस हो गया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर हम ऑर्डर में जाएंगे तो यहाँ पे ओपन ऑर्डर में 30 quantity sell M I S S L, S L limit हमने लगाया है। लिमिट लगाया है इसकी वजह से 121.40 और 121.50 ये दो ऑर्डर यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, दो प्राइस दिखाई दे रहे हैं। एक के सामने trigger लिखा है क्योंकि ये trigger प्राइस रहेगा हमारा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे एस एल लिमिट ऑर्डर लगा सकते हो इंट्राडे की पोजीशंस के ऊपर। अगर आपको ये ऑर्डर मॉडिफाई करना है या कैंसिल करना है तो सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है, मॉडिफाई कर सकते हैं और कैंसिल भी कर सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे एग्जिट करने के लिए, अब तो यहाँ पे ऑर्डर Stop Loss लगा दिया है, लेकिन आपको यहाँ पे पोजीशन से एग्जिट करने के लिए फिर से ऑर्डर में या फिर पोजीशंस में आना पड़ता है। पहले आप ये ऑर्डर एग्जीक्यूट करोगे, एग्जिट करोगे और उसके बाद आपको जो पुराना वाला आपका ऑर्डर है, अगर आपको यहाँ पे प्रॉफिट होता है तो यहाँ से एग्जिट करना है, लेकिन उसके बाद आपको ये जो ऑर्डर है यहाँ पे पेंडिंग है, ओपन है, उसको कैंसिल करना पड़ेगा। क्योंकि क्या होता है, अगर आपने ये ऑर्डर वैसे ही रखी और आपके पोर्टफोलियो या पोजीशन में जो ऑर्डर है वो एग्जिट कर दी, तो ये ऑर्डर एग्जीक्यूट होने के चांसेस होते हैं, तो, तो आपको ये ऑर्डर यहाँ पे आके कैंसिल करना होगा। अब यहाँ पे हम दिखाते हैं आपको Stop Loss मार्केट ऑर्डर, तो इसलिए हम मॉडिफाई पे जाएंगे और Stop Loss मार्केट सेलेक्ट करेंगे। सेम यहाँ पे हमने trigger सेम रखा है, लेकिन यहाँ पे लिमिट ऑर्डर जो है वो हमें डालने का मौका नहीं दिया गया है। तो सिंपली आपको मॉडिफाई के ऊपर क्लिक करना है, आपका ऑर्डर सबमिट हो गया है और आप यहाँ पे आप देख सकते हैं सेल किया हमने और यहाँ पे एस एल एम आ गया। थोड़ी देर पहले यहाँ पे एस एल था, अब S L M, S L M आ गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा trigger प्राइस जो है वो सेम है, लेकिन यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो दिखाई दे रहा है। ज़ीरो ज़ीरो क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि उस वक्त मार्केट में जो प्राइस होगा उसके ऊपर आपको एग्जीक्यूशन हो जाएगा, इसीलिए यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो दिखाई दे रहा है। इस तरीके से आप इंट्राडे में जो भी पोजीशन है इसके ऊपर Stop Loss ऑर्डर लगा सकते हो, वो भी दो तरीके के, एक होता है एस एल और एक होता है एस एल एम। तो ये दो तरीके के ऑर्डर आप इंट्राडे में लगा सकते हो अगर आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हो, या फिर जैसे मैंने शुरुआत में बताया था आप कवर ऑर्डर की मदद से भी इंट्राडे ट्रेडिंग कर सकते हो, जिसमें आप बाय करते वक्त या फिर सेल करते वक्त, यानी कि स्टार्टिंग पोजीशन में ही दो ऑर्डर प्लेस करते हो, एक बाय का ऑर्डर होता है और एक Stop Loss का ऑर्डर होता है। तो कवर ऑर्डर का वीडियो आप देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, और इस तरीके से आप Stop Loss इंट्राडे में लगा सकते हो। I hope आपको वीडियो पूरा अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद।